वेलकम बैक एवरीवन. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 130 है। ये टेस्ट सीरीज यूपीपीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के इम्पोर्टेंट प्रश्नों पर, और इसमें होंगे 20 इम्पोर्टेंट प्रश्न पर्यावरण और पारिस्थितिकी के, इन्वायरमेंट और इकोलॉजी के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 130 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है, उसका पहला प्रश्न है। देखिए, भौतिक पर्यावरण का जो निर्माण है वो निम्नलिखित में से किन कारकों से मिलकर होता है? वायु, प्रकाश, ताप, जल, मृदा। भौतिक पर्यावरण का जो निर्माण होता है प्रकाश, ताप, जल, मृदा, वायु, इन सभी से मिलकर होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1 2 3 4 5 या उपरोक्त सभी। देखिए, भौतिक पर्यावरण महत्वपूर्ण है क्योंकि मानव जीवन और अन्य सभी जीवन रूपों का समर्थन करता है। ये वे संसाधन प्रदान करता है जिनकी मनुष्य को जीवित रहने के लिए आवश्यकता होती है, जैसे कि हवा, पानी, भोजन, प्रकाश, मृदा, आश्रय। तो सारा डी है आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर वायुमंडल की सबसे निचली परत है। इसका विस्तार धरातल से 8 से 16 किलोमीटर की ऊंचाई तक है और इसमें वायुमंडल की 90% से अधिक गैस रहती है। कौन सा सही है इसमें? पहला करेक्ट है, सबसे निचली परत है, इसके ऊपर समताप मंडल है, ठीक है। 8 से 16 किलोमीटर, 90% गैसें इसमें पाई जाती हैं। सभी मौसम संबंधी घटनाएँ भी इसी में होती हैं। डी है इसका आंसर। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है, इसका विस्तार धरातल से 8 से 16 किलोमीटर की ऊंचाई तक। इसमें वायुमंडल की 90% से भी ज़्यादा गैस रहती है और सामान्यतः जो क्षोभ सीमा है, क्षोभ सीमा तक ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान घटता जाता है क्षोभ मंडल के भीतर। ये जो क्षोभ सीमा है ये एक सीमा है जो नीचे रह गया क्षोभ मंडल और इसके ऊपर जो समताप मंडल स्टार्ट होता है उसको निर्धारित करती है क्षोभ सीमा। तो यहाँ तक जो है टेम्परेचर ऊंचाई के साथ कम होता है। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। सब्सक्राइब रखने का Civil Services Study चैनल को। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। आयन मंडल से रिलेटेड 3 स्टेटमेंट है यहाँ पर। आयन मंडल जो है तापमंडल का ही एक भाग है। यहाँ ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है और इस मंडल में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं। देखिए, आयन मंडल तापमंडल का ही एक भाग है, ठीक है। यहाँ ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होती है, कमी नहीं आती। गलत है दूसरा स्टेटमेंट। इस मंडल में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं। तो जहाँ जहाँ 2 है उसको हटा दीजिए, सी हो गया इसका आंसर, 1 और 3।
आयन मंडल समताप मंडल का ही भाग है, जो लगभग 80 से 400 किलोमीटर तक विस्तृत होता है और इस मंडल में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयन कहा जाता है। समताप मंडल के अतिरिक्त आयन मंडल ही संकेंद्रीय कवच है जिसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि होती है। तो दूसरा इनकरेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर। पृथ्वी पर रेडियो एवं टेलीविज़न के प्रचालन हेतु आयन मंडल उत्तरदायी है। आयन मंडल में ध्रुवीय प्रकाश की उपस्थिति होती है। बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों यहाँ पर कथन सी है इसका आंसर। देखिए, पृथ्वी से प्रेषित रेडियो तरंगे जो हैं वो आयन मंडल या आयनोस्फीयर इंग्लिश में बोलते हैं इसको, उसे वापस लौट आती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी पर रेडियो और टेलीविज़न का संचालन होता है। इसके अतिरिक्त आयन मंडल में ध्रुवीय प्रकाश की उपस्थिति होती है, जो उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश एवं दक्षिण ध्रुवीय प्रकाश के रूप में होती है। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को बोलते हैं बहिर्मंडल, इंग्लिश में हेक्सोस्फीयर। इसका विस्तार 400 किलोमीटर की ऊंचाई से परे है और यहाँ जो है वायु अत्यंत विरल होती है। इसके ऊपर भी चले जाओगे तो फिर अंतरिक्ष आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। वायुमंडल में उपलब्ध जलवाष्प के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, कौन सा सही होगा? इसमें तीन कथन है। यह जलीय चक्र को नियंत्रित करता है जलवाष्प। यह जलीय और स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के जीवन निर्वाह को प्रभावित करता है जलवाष्प। जलवाष्प धरातल से अवरक्त विकिरण को अवशोषित करता है क्या? बिल्कुल यहाँ पर तीनों के तीनों कथन जो है वो सही है, डी है इसका आंसर। देखिए, जलवाष्प जलीय तंत्र को नियंत्रित करता है, जिसके परिणाम स्वरूप जलीय एवं स्थलीय दोनों ही पारिस्थितिक तंत्र में जीवन प्रभावित होता है। तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है। जलवाष्प धरातल से अवरक्त विकिरण को अवशोषित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर। जलाशयों में ऑक्सीजन जो है पादप प्लवकों तथा अन्य जलीय जीवों की वृद्धि हेतु सीमाकारी कारक है। ठीक है, जलाशयों में ऑक्सीजन। कार्बन डाइऑक्साइड जल में घुलनशील, जल में अघुलनशील होती है। क्या कार्बन डाइऑक्साइड जल में घुलनशील है या अघुलनशील है बताइए। पहला तो सही है और दूसरा वाला जो है वो इनकरेक्ट है, तो केवल एक ही आंसर होगा इसका। देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड जल में अत्यधिक घुलनशील होती है, तो दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत।
नंबर सेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पादप प्लवक यानी प्लैंकटन जो होते हैं, फाइटोप्लैंकटन, वो झील के तलछट में रहते हैं यानी तली में, और जो नितलस्थ जीव होते हैं वो झील के जल की प्रकाशिक सतह पर रहते हैं। कौन सा सही है इसमें? ये जो पादप प्लवक हैं, प्लैंकटन है, पादप प्लैंकटन दो प्रकार के होते हैं, फाइटोप्लैंकटन यानी पादप प्लवक और एक होते हैं जू प्लैंकटन। ये दोनों के दोनों मछली का बहुत अच्छा भोजन है और ये बनते वहाँ पर हैं जहाँ पर गर्म और ठंडी जलधाराएँ आकर मिलती हैं, वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो फिश बैंक है वो पाए जाते हैं। तो पादप प्लवक जो होते हैं वो जल की प्रकाशिक सतह पर रहते हैं और जो नितलस्थ जीव होते हैं वो झील के तलछट पर रहते हैं। तो इंटरचेंज करोगे तो करेक्ट होगा, वरना दोनों के दोनों गलत हैं। डी है इसका आंसर। देखिए दोनों के दोनों असत्य हैं क्योंकि क्योंकि पादप प्लवक यानी फाइटोप्लैंकटन जल की प्रकाशिक सतह पर होते रहते हैं, जो नितलस्थ जीव होते हैं यानी बेंथिक वो झील आदि के तलछट में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन से कारक तापमान को प्रभावित करते हैं? अक्षांश, स्थलाकृति, ऊंचाई, ढलान। नैनीताल अधिक ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है, तो वहाँ का टेम्परेचर कम है। शिमला अधिक ऊंचाई पर स्थित है, अक्षांश भी उनका, ठीक है, स्थलाकृति भी मैटर करती है, ढलान भी, तो सारे के सारे हो गए one two three four D. देखिए अक्षांश हो गया, ऊंचाई हो गई, स्थलाकृति हो गई, वनस्पति, ढलान, ये तापांतर को प्रभावित करने वाले कारक है। तापमान जो है पौधों के लिए उद्दीपन का कार्य करता है, साथ ही उनकी वृद्धि का भी समय निर्धारित करता है। तो डी है इसका आंसर। और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यूपीएससी में भी कई बार पूछा है, स्टेट पीसीएस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, तापकालिता से निम्नलिखित में से क्या आशा है? क्या होती है तापकालिता? तापकालिता इंग्लिश में थर्मोपेरियोडिज्म। तापांतर तापमान के निरंतर परिवर्तन से, ग्रीष्म ऋतु एवं शीत ऋतु के तापांतर से, दिन रात के तापक्रम में अंतर से या दिन की अवधि, क्या है तापकालिता? तापकालिता है, तापकालिता से तात्पर्य है दिन रात के तापक्रम में अंतर से, तो बी है इसका आंसर। देखिए तापकालिता है थर्मोपेरियोडिज्म का आशय है दिन रात के तापक्रम में अंतर से। तापकालिता जो है कुछ पौधों की अनुकूल वृद्धि के लिए आवश्यक है, जैसे कि ठंडा वातावरण कुछ पौधों में बीजों के अंकुरण के लिए आवश्यक है तथा पौधों में यह पुष्पन को भी प्रेरित करता है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा असमतापी प्राणी नहीं है पूछ रहा है, ठीक है, यानी कोल्ड ब्लडेड नहीं है, तो वार्म ब्लडेड होगा वो इसके विपरीत। ये सब आपने पढ़ा होगा स्कूल में, समतापी प्राणी असमतापी प्राणी। तो मगरमच्छ एक असमतापी प्राणी है, कोल्ड ब्लडेड है, मेढक कोल्ड ब्लडेड है, छिपकली कोल्ड ब्लडेड है, वार्म ब्लडेड है मानव या मनुष्य, तो डी है इसका आंसर।
देखिए, असमतापी प्राणी यानी कोल्ड ब्लडेड क्या होते हैं? शीत रक्त प्राणी भी इनको बोलते हैं। शरीर का तापमान वातावरण के तापमान के समान होता है इनका, जैसे कि मेढक हो गया, सांप हो गया आदि असमतापी जीव हैं जिनके शरीर का तापमान वातावरण से नियंत्रित होता है। छिपकली हो गया, इसके अतिरिक्त कछुआ, मगरमच्छ, मछली, ये भी शीत रक्त वाले प्राणी हैं यानी कोल्ड ब्लडेड या असमतापी। ठीक है, क्योंकि अपने शरीर का तापमान वैसे ही कर लेते हैं जिस जगह पर वो जाएँगे, लेकिन मानव का तो तापमान सेम ही रहेगा। अंटार्कटिका आर्कटिक में जाएगा तब भी उसका सैंतीस डिग्री मतलब thirty six point nine eight जो भी है, ठीक है, उसका नहीं बदलता। तो मनुष्य हो गया समतापी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आइए, निम्नलिखित कथन के लिए उपयुक्त पद का चयन करें। वह बल जिससे कि मृदा जल के साथ संलग्न रहता है, जिसे दबाव के रूप में परिमाणित किया जाता है, क्या है इनमें से? मृदा विभव, जल विभव या फिर मृद जलधारिता, या इनमें से कोई नहीं। फील्ड कैपेसिटी, वाटर पोटेंशियल या सॉइल पोटेंशियल। वह बल जिससे कि मृदा जल के साथ संलग्न रहती है, बंधी रहती है, जिसे दबाव के रूप में परिमाणित किया जाता है, क्या है वो? सॉरी, सी है इसका आंसर, ठीक है, वाटर पोटेंशियल यानी जल विभव। क्या है इसका आंसर? जल विभव। तो उपरोक्त कथन जल विभव को परिभाषित करता है, तो सी है आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर। मृदा की ऊर्ध्वाधर स्तरीय संरचना मृदा परिच्छेदिका कहलाती है। इसका निर्माण अपक्षय प्रक्रिया, कार्बनिक पदार्थों के जमाव और खनिज पदार्थों के रिसने से होता है। कौन सा सही है इसमें? मृदा की ऊर्ध्वाधर स्तरीय संरचना मृदा परिच्छेदिका कहलाती है। इसका निर्माण होता है अपक्षय प्रक्रिया के द्वारा, कार्बनिक पदार्थों के जमाव से और खनिज पदार्थों के रिसने से। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। देखिए, मृदा की ऊर्ध्वाधर स्तरीय संरचना मृदा परिच्छेदिका कहलाती है। इसका निर्माण अपक्षय प्रक्रिया, खनिज पदार्थों के जमाव, खनिज पदार्थों के कार्बनिक पदार्थों के जमाव और खनिज पदार्थों के रिसने से होता है। मृदा में रेत, गाद और चिकनी मिट्टी होती है, जिनके साथ वायु तथा नमी मिश्रित रहती है। मृदा के जो अभिलक्षण है उसमें पाए जाने वाली छिद्र गुहिकाओं तथा उसके कण आकार पर निर्भर होते हैं।
तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका आकार सबसे छोटा है? सबसे बड़ा भी पूछ ले तो सबसे बड़ा किसका है? सबसे बड़ा है अपरिष्कृत बालू, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है सबसे छोटा, तो सबसे छोटी है यहाँ पर मृत्तिका, ए है इसका आंसर। देखिए खनिज कणों के ये आकार हैं, ठीक है, मृदा के प्रकार, ये पीसीएस में पूछा हुआ प्रश्न है। जो मृत्तिका है वो सबसे छोटी होती है, zero point zero zero two millimetre से छोटे कण होते हैं। इसके ऊपर आते हैं गाद, गाद होती है zero point zero zero two से zero point zero two millimetre. इसके इससे बड़ी है परिष्कृत बालू 0.02 से 0.2 मिलीमीटर। सबसे बड़ी है अपरिष्कृत बालू, बालू यानी रेत 0.2 से 2 मिलीमीटर तक होती है। तो सबसे छोटा करके तो प्रश्न पीसीएस में पूछा जा चुका है, क्या पता सबसे बड़ा पूछ ले तो अपरिष्कृत बालू को याद रखिएगा। नंबर 14 पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल लोथल का सबसे अच्छा वर्णन करता है? लोथल कहाँ से आ गया एनवायरमेंट इकोलॉजी में? चलिए देख लेते हैं इसको। लोथल कहाँ पर है? पश्चिमी पंजाब में रावी नदी के तट पर स्थित है, घग्गर नदी के सूखे तल पर स्थित यानी राजस्थान में, सिंध अब पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित, कैम्बे की खाड़ी गुजरात के तटीय मैदान में स्थित। तो लोथल तो गुजरात में ही है, भारत में, तो ये है इसका आंसर। देखिए लोथल की खोज की थी उन्नीस सौ सत्तावन में एस आर राव ने, और लोथल एक प्राचीन बंदरगाह शहर है जो खंबात की खाड़ी के तटीय मैदान में, नदी का नाम याद रखिएगा भोगवा नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए। पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? अधिक ऊंचाई पर पहुंचने से तापमान में कमी होती है, मरुस्थलों में प्रायः जल की कमी होती है जिससे पौधे जल्दी नहीं बढ़ते, गहरे जलाशय और झीलों में फास्फोरस की कमी होती है जिससे पादप प्लवकों की वृद्धि रुक जाती है यानी फाइटोप्लैंक्टन, लंबे वितान वाले पौधे तथा जीवों की अनेक प्रजातियों की उपलब्धता उष्णकटिबंधीय शंकु वनों के लक्षण है। देखिए लंबे वितान वाले पौधे और जीवों की अनेक प्रजातियां तो उष्णकटिबंधीय सदा हरित वनों का लक्षण है, यानी 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, न कि शंकुवन। तो गलत है यहाँ पर डी वाला स्टेटमेंट, पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है और डी गलत है। लंबे वितान वाले पौधे, जीवों की अनेक जातियों की उपलब्धता उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों या उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन, इंग्लिश में ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट का लक्षण है, तो डी है गलत। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिक पिरामिड नहीं है पूछ रहा है। महासागर का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड, जैवभार का पिरामिड, संख्या का पिरामिड, यानी pyramid of number, pyramid of biomass, pyramid of energy, ये तीन प्रकार के पिरामिड हैं और महासागर का पिरामिड इसमें शामिल नहीं है, यही आंसर है इसका।
ये पारिस्थितिक पिरामिड अगर बायोलॉजी आपके पास रही होगी स्कूल में तो पढ़ा होगा। पारिस्थितिक पिरामिड किसी पारितंत्र में पोषण स्तरों का आलेखीय निरूपण है। इसकी आकृति जो होती है वो पिरामिड की तरह होती है। तीन प्रकार के होते हैं, तीन तरह के होते हैं। संख्या का पिरामिड, ठीक है, यानी पिरामिड ऑफ नंबर, जैव भार का पिरामिड, पिरामिड ऑफ बायोमास और ऊर्जा का पिरामिड, पिरामिड ऑफ एनर्जी या एनर्जी पिरामिड। अब एक ये प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। ऊर्जा पिरामिड का आशय प्रत्येक पोषण स्तर पर ऊर्जा की कुल मात्रा से है और ऊर्जा पिरामिड हमेशा सीधा होता है। वो तीन तरह के पिरामिडों में ये भी प्रश्न पूछते हैं कि कौन सा पिरामिड इनमें हमेशा सीधा होता है, तो उसका उत्तर है ऊर्जा का पिरामिड यानी एनर्जी पिरामिड जो है हमेशा सीधा बनता है। पहला दूसरा दोनों सही है, यहाँ पर सी है इसका आंसर। देखिए एनर्जी पिरामिड या ऊर्जा का पिरामिड प्रत्येक पोषण स्तर पर ऊर्जा की कुल मात्रा को प्रदर्शित करता है, जिसे किलो किलो कैलोरी या एकांक क्षेत्र या एकांक समय के द्वारा व्यक्त किया जाता है, तो पहला करेक्ट है। एक ऊर्जा पिरामिड ऊष्मागतिकी के नियम को भी प्रदर्शित करता है, क्योंकि इसके अंतर्गत सौर ऊर्जा का रूपांतरण प्रत्येक पोषण स्तर पर रासायनिक ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा में होता है। साथ ही प्रत्येक पोषण स्तर पर ऊर्जा की जो मात्रा है वो क्रमशः घटती जाती है। इस तरह ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, तो दूसरा वाला भी सही है। देखिए माना कि एक ये पोषण स्तर है, तो यहाँ पर एनर्जी मान लीजिए हंड्रेड परसेंट है। अब जो अगले पोषण स्तर में ऊर्जा जाएगी वो केवल दस प्रतिशत ही जाएगी, नब्बे प्रतिशत यहीं रह जाएगी। इसकी जैविक क्रिया में जो जीव हैं वो खा जाएंगे इसको। अब इसका इस सौ का जो नब्बे प्रतिशत है वो यहाँ खर्च हो जाएगा, फिर उसका दस प्रतिशत जाएगा, इस तरह से घटती जाती है। इसे दस प्रतिशतता का नियम भी कहते हैं, जो लिंडनमैन नामक वैज्ञानिक ने दिया था। तो लिंडनमैन का दस प्रतिशत का नियम भी इसको बोलते हैं पर्यावरण पारिस्थितिकी में। ऊष्मागतिकी के नियम से किस पिरामिड को संबद्ध किया जाता है? संख्या पिरामिड, ऊर्जा पिरामिड, जैव भार का पिरामिड, किसी भी पिरामिड को नहीं। ऊपर था एक्सप्लेनेशन में ऊर्जा का पिरामिड, तो बी है इसका आंसर। देखिए भोजन की उत्पादन दर या उत्पादकता जो कि मुख्य अभिलाक्षणिक गुणों को निरूपित करती है, ऊर्जा पिरामिड द्वारा प्रदर्शित होती है। ऊष्मागतिकी के नियम से ऊर्जा पिरामिड को संबद्ध किया जाता है। जैव भार पिरामिड और संख्या पिरामिड जो हैं वो वर्टिकल होते हैं, ऊर्ध्वाधर होते हैं, और ऊर्जा का पिरामिड ऑलवेज अपराइट डायरेक्शन यानी सीधा होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नतर पोषण स्तर के द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा तथा उच्चतर पोषण स्तर को स्थानांतरित ऊर्जा का अनुपात प्रदर्शित करता है क्या? स्वांगीकरण दक्षता, प्रकाश संश्लेषण दक्षता, सकल उत्पादन दक्षता, पारिस्थितिक दक्षता।
इसका आंसर है डी, पारिस्थितिक दक्षता, यानी इकोलॉजिकल एफिशिएंसी। देखिए, पारितंत्र में निचले स्तर पर प्राप्त की गई ऊर्जा तथा उच्चतर पोषण स्तर को स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा का अनुपात पारिस्थितिक दक्षता कहलाता है। पारिस्थितिक दक्षता को सबसे पहले लिंडनमैन ने 1942 में परिभाषित किया था, जिसे 10 प्रतिशत का नियम भी कहा जाता है। ठीक है, और पारिस्थितिक दक्षता को पोषण स्तर दक्षता भी कहा जाता है। जैसे कि ऊपर बताया, एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में कुल ऊर्जा की केवल 10 प्रतिशत ही जाती है, बाकी सारी की सारी 90 प्रतिशत उस पोषण स्तर की जैविक क्रियाओं में खर्च हो जाती है। 19 हो गया। अब अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है भी, अमोनिया का नाइट्रेट और नाइट्राइट में परिवर्तन कहलाता है क्या? नाइट्रीकरण, स्वांगीकरण, विनाइट्रीकरण, अमोनीकरण। देखिए, इसका उत्तर तो नाइट्रीकरण है, लेकिन यहाँ इंपॉर्टेंट है अमोनीकरण भी और विनाइट्रीकरण भी। इन पर प्रश्न बनते ही रहते हैं एग्जाम में, और इससे रिलेटेड जो बैक्टीरिया होते हैं वो भी पूछ लेते हैं। तो तीनों को ले लो एक ही फ्रेम में। देखिए, नाइट्रीकरण, इसके अंतर्गत अमोनिया जो है वो नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस जीवाणुओं के द्वारा क्रमशः नाइट्रेट और नाइट्राइट में परिवर्तित हो जाती है। कौन हो जाती है? अमोनिया। मृदा में यानी मिट्टी में पाया जाने वाला एक अन्य जीवाणु जिसका नाम है नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रेट को नाइट्राइट में परिवर्तित कर सकता है। अमोनीकरण क्या है? नाइट्रोजनी अवशिष्ट पदार्थ यूरिया और यूरिक अम्ल आदि का बैक्टीरिया के द्वारा पुनः अकार्बनिक अमोनिया में परिवर्तन अमोनीकरण कहलाता है। इसके बाद आता है विनाइट्रीकरण। नाइट्रेट का पुनः गैसीय हाइड्रोजन में परिवर्तन ही विनाइट्रीकरण है। विनाइट्रीकरण नाइट्रोजन स्थिरीकरण की विपरीत प्रक्रिया है। ठीक है, यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन के विपरीत प्रक्रिया क्या है? विनाइट्रीकरण। बायोलॉजी अगर रही होगी स्कूल में तो जल चक्र, फास्फोरस चक्र, कार्बन चक्र, उसमें ये सब पढ़ा होगा आपने। नहीं है तो आसान ही है, अब पढ़ लीजिए इसको। और इन पर प्रश्न बनते हैं एग्जाम्स में। तो ट्वेंटी प्रश्न बड़े ही महत्वपूर्ण पर्यावरण और पारिस्थितिकी के, एनवायरनमेंट इकोलॉजी के, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। धन्यवाद।